Rohit Sharma, Virat Kohli और MS Dhoni भारतीय टीम के तीन सबसे बड़े आइकॉन हैं, जिन्होंने इंडियन टीम की कमान भी काफी भली भांति संभाली है। इन तीनों लोगों की कप्तानी को लेकर फैंस के बीच में चर्चा काफी तेज रहती है। ऐसे में भारतीय cricket टीम के ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने MS Dhoni, Rohit Sharma और Virat Kohli की कप्तानी शैलियों में अंतर के बारे में खुलासा किया। अश्विन इन तीनों की कप्तानी में खेल चुके हैं और पिछले एक दशक में टीम के महत्वपूर्ण उपलब्धियों का हिस्सा रहे हैं। भारत के तीनों दिग्गजों की कप्तानी के बीच कई बार तुलना हुई है, लेकिन अश्विन ने एक प्रमुख पहलू की ओर इशारा किया जिसमें रोहित, विराट और धोनी दोनों से काफी अलग हैं। उन्होंने कहा कि रोहित अन्य दो की तुलना में बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा, रोहित की कप्तानी को लेकर दो तीन चीजें अच्छी हैं। वो टीम का माहौल हमेशा हल्का रखते हैं, वो हमेशा माहौल को हल्का रखने का प्रयास करते हैं, वो बहुत संतुलित रहने की कोशिश करते हैं और रणनीतिक रूप से बाकी दोनों से मजबूत हैं। धोनी और विराट दोनों रणनीतिक रूप से मजबूत थे, लेकिन रोहित रणनीति पर ज्यादा काम करते हैं। अश्विन ने यह भी खुलासा किया कि किसी भी बड़े मैच या सीरीज से पहले रोहित भारतीय cricket टीम के एनालिटिक्स टीम के साथ बैठते हैं और कुछ क्रिकेटरों के साथ खास योजनाओं को शामिल करते हुए एक उचित रणनीति तैयार करते हैं। उन्होंने कहा, अगर कोई बड़ा मैच या सीरीज आ रही है तो रोहित एनालिटिक्स टीम और कोच के साथ बैठकर उसकी तैयारी करते हैं। जैसे किसी बल्लेबाज की कमजोरी क्या है, गेंदबाज की योजना क्या है, ये उनकी ताकत है। लेकिन वो हमेशा टीम का माहौल हल्का रखते हैं और खिलाड़ियों का समर्थन करते हैं। अगर वो प्लेइंग इलेवन में किसी खिलाड़ी का चयन करते हैं तो वो उनका सौ प्रतिशत समर्थन करते हैं। मैंने अपने करियर का अधिकांश समय इन तीनों कप्तानों के साथ खेला है। इससे पहले लखनऊ सुपर जायंट्स के फील्डिंग कोच जॉन्टी रोड्स ने भारत के कप्तान Rohit Sharma के आईपीएल 2025 सीजन के लिए एलएसजी फ्रेंचाइजी में शामिल होने की अटकलों के बारे में बात की थी। जैसे जैसे आईपीएल 2025 सीजन के लिए मेगा ऑक्शन करीब आ रहा है, रोहित के मुंबई में भविष्य पर अनिश्चितता के बादल मंडराने लगे हैं। हाल ही के दिनों में रोहित के मुंबई इंडियंस से दूर जाने की अटकलें तेजी से बढ़ रही हैं। पंजाब और लखनऊ जैसी टीमों ने रोहित को लेकर दिलचस्पी दिखाई। हालांकि जब तक रिटेंशन लिस्ट सामने नहीं आएगी तब तक कुछ भी कहना मुश्किल है।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज Cricket Winner को फॉलो करें और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर करना ना भूलें।